नमस्कार, STUDY SIR JI में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में एनसीईआरटी कक्षा 7 की हिंदी पाठ्यपूरक पुस्तक बाल महाभारत कथा के अध्याय 1 के प्रश्नों उत्तरों को पढ़ेंगे। आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के अंत में आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा जिसका सही और जल्दी उत्तर देने वाले अभ्यर्थी का नाम हम अपने आने वाली वीडियो में डिस्प्ले करेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न 1, महाभारत की कथा किसकी देन है? तो हम इसके उत्तर में लिखेंगे, महाभारत की कथा महर्षि पराशर के कीर्तिमान पुत्र वेदव्यास की देन है। आइए प्रश्न संख्या 2 देखते हैं। व्यास जी ने महाभारत की कथा सबसे पहले किसे कंठस्थ कराई थी? तो आइए इसका उत्तर देखते हैं। व्यास जी ने महाभारत की कथा सबसे पहले अपने पुत्र सुखदेव को कंठस्थ कराई थी और बाद में अपने दूसरे शिष्यों को। आइए प्रश्न संख्या 3 देखते हैं। मानव जाति में महाभारत की कथा का प्रसार किसके द्वारा हुआ? तो हम इसके उत्तर में लिखेंगे, मानव जाति में महाभारत की कथा का प्रसार महर्षि वैशंपायन के द्वारा हुआ। महर्षि वैशंपायन व्यास जी के प्रमुख शिष्य थे। आइए अगला प्रश्न करें। किसके यज्ञ में सूत जी भी मौजूद थे और सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो हम इसके उत्तर में लिखेंगे, महाराजा परीक्षित के पुत्र जन्मेजय के यज्ञ में सूत जी भी मौजूद थे। सभा के अध्यक्ष महर्षि शौनक थे। आइए प्रश्न संख्या 5 करते हैं। महाराजा शांतनु के बाद किसको हस्तिनापुर की गद्दी मिली? तो हम इसके उत्तर में लिखेंगे, महाराजा शांतनु के बाद उनके पुत्र चित्रांगद को हस्तिनापुर की गद्दी मिली। चित्रांगद की अकाल मृत्यु के बाद उनके भाई विचित्रवीर्य को हस्तिनापुर की गद्दी दी गई। प्रश्न संख्या 6, पांडु के कितने पुत्र थे तथा पांडवों का पालन पोषण किनके द्वारा और कहाँ हुआ? तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे, महाराज पांडु के पांच पुत्र थे। पांडवों का पालन पोषण ऋषि मुनियों के द्वारा जंगल में हुआ। आइए प्रश्न संख्या सात करें। युधिष्ठिर के सोलह वर्ष के होने पर ऋषियों ने पांडवों को किन्हें सौंप दिया? तो हम इसके उत्तर में लिखेंगे, युधिष्ठिर के सोलह वर्ष के होने पर ऋषियों ने पांडवों को हस्तिनापुर ले जाकर पितामह भीष्म को सौंप दिया। पांचों पांडव बुद्धि में तेज थे, शरीर में बली और मधुर स्वभाव के थे। पांडवों के गुण सबको मोह लिया करते थे। यह देखकर कौरव उनसे जलते थे। आइए प्रश्न संख्या आठ करें। कुरु राज्य का बंटवारा किस प्रकार हुआ? तो हम इसके उत्तर में लिखेंगे, कुरु राज्य के दो हिस्से किए गए। कौरव हस्तिनापुर में ही राज्य करते रहे और पांडवों को एक अलग राज्य दे दिया गया, जो आगे चलकर इंद्रप्रस्थ के नाम से मशहूर हुआ। आइए पाठ के अगले प्रश्न को करें। पांडवों का राज्य कैसे छिना और उन्हें क्या भोगना पड़ा? तो हम इसके उत्तर में लिखेंगे, चौसर के खेल में शकुनी ने युधिष्ठिर को हरा दिया। इसके फलस्वरूप पांडवों का राज्य छिन गया और उनको बारह वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास भोगना पड़ा। आइए अगला प्रश्न देखें। राजा लोगों के बीच कौन सा खेल खेलने का रिवाज था? तो इस प्रश्न का उत्तर आप अपने नाम और अपने शहर के नाम के साथ कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। सही और जल्दी उत्तर देने वाले अभ्यर्थी का नाम हम अपने आने वाली वीडियो में डिस्प्ले करेंगे। तो इस प्रकार महाभारत कथा अध्याय एक के प्रश्न उत्तरों को हमने पढ़ लिया है। आशा करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आएगी। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।